IPL 2023 से पहले अनिल कुंबले की जगह ट्रेवर बेलिस को अपना नया हेड कोच बनाने और ब्रैड हेडिन को भी मैनेजमेंट में सेटअप करने के बाद अब पंजाब किंग्स ने अपना कप्तान ही बदल डाला है, जो वो आईपीएल से ठीक पहले हर साल करते हैं। और MAYANK AGARWAL की जगह उन्होंने अब SHIKHAR DHAWAN को अपना नया कैप्टन अपॉइंट किया है, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही पुअर डिसीजन है। वैसे तो पंजाब किंग्स ने काफी सारे पुअर डिसीजन लिए हैं, आईपीएल से पहले वो बहुत सारे डिसीजन लेते भी हैं, but this tops the list by a big big margin, जो कि पंजाब किंग्स की पुअर डिसीजन की फेहरिस्त है। पंजाब किंग्स ने MAYANK AGARWAL को पिछले साल एक अच्छी खासी रकम में रिटेन किया था, केएल राहुल को उन्होंने जाने दिया था और केएल राहुल खुद भी जाना चाहते थे, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से पंजाब की मैनेजमेंट ने कितना मौका दिया MAYANK AGARWAL को और MAYANK AGARWAL की बैटिंग पोजीशन से लेकर के लगातार टीम में बदलाव करने से लेकर के बहुत सारे पुअर डिसीजन पंजाब किंग्स के रहे। ऑक्शन में भी एक बड़ा बजट लेकर के वो उतरे थे, लेकिन उस हिसाब से खरीदारी वो नहीं कर पाए। और जिस कप्तान के साथ, जिस कोच के साथ आप मेगा ऑक्शन में जाते हो, उसको ठीक मेगा ऑक्शन के बाद जब आपको कई सालों की टीम बनानी होती है, अगला मेगा ऑक्शन कब होगा इसके बारे में भी किसी को जानकारी नहीं है। होगा कि कोई नया इकोसिस्टम आएगा उसके बारे में भी ऑलरेडी बात चल रही है। और मैंने आपको उस समय पंजाब किंग्स की टीम के रिव्यू के बारे में बताया था जब हमने रिव्यू किया था कि MAYANK AGARWAL को आपने कैप्टन तो बना दिया है, लेकिन आप उनको कितनी ज्यादा फ्रीडम दोगे। भाई कोच के पास ज्यादा पावर होती है कि आपके जो सीईओ है, जो पूरा का पूरा थिंक टैंक है, जो पूरे की पूरी ओनरशिप है, उनके पास पावर होती है, या फिर कप्तान के पास पावर होती है। ये सारी चीजें हमेशा पर्दे के पीछे रहती है और इसको ठीक से सोचने समझने के बाद ही आप इस चीज को एनालाइज कर सकते हो। लेकिन अगर आप हर साल अपना कोच कप्तान बदलते रहोगे तो आपको उस तरीके की स्मूथनेस नहीं मिलेगी, उस तरीके की फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलेगी जो कि आप एक अच्छी आईपीएल टीम बनाने के लिए चाहते हो। अब अगर SHIKHAR DHAWAN की बात करें तो SHIKHAR DHAWAN के लिए IPL 2022 कोई बहुत अच्छा नहीं रहा था। उन्होंने रन जरूर थोड़े ठीक ठाक बनाए थे, लेकिन उनका स्ट्राइक रेट बहुत ही पुअर रहा था और 2022 में भारतीय टीम के लिए काफी ज्यादा कप्तानी उन्होंने की है and this played a big part, जो कि पंजाब किंग्स ने यह डिसीजन लिया है, लेकिन यह डिसीजन बहुत अच्छा नहीं है। एक तो SHIKHAR DHAWAN की एज उनके साथ नहीं है, आप उनके लिए ज्यादा लॉन्ग टर्म उनके साथ फोकस नहीं कर सकते, लॉन्ग टर्म तक आप उनके साथ नहीं बने रह सकते। और भारत के लिए ओडीआई क्रिकेट खेलते हुए भी साल 2022 में उनका स्ट्राइक रेट सिर्फ 76 रनों का है, यानी कि सिर्फ 76 के स्ट्राइक रेट के साथ वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, जो कि मॉडर्न डे क्रिकेट में, ओडीआई क्रिकेट में बहुत ही ज्यादा कम है। और इसी की वजह से अब उनकी ओडीआई टीम में जगह पर भी बड़े सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि शुभमन गिल जैसे खिलाड़ी, श्रेयस अय्यर जैसे खिलाड़ी, केएल राहुल भी ओपनिंग करने की दावेदारी पेश कर रहे हैं for team India in the one day format, और SHIKHAR DHAWAN पर वहां भी प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। शुभमन गिल जैसे यंगस्टर उनको बहुत ज्यादा पुश कर रहे हैं। ऐसे में पंजाब किंग्स ने एक एजिंग शिखर धवन की, जिनकी परफॉर्मेंस लगातार गिरती जा रही है, जिनका IPL 2022 भी उस रुतबे का नहीं गया था, खास करके in terms of strike rate, उनको कैप्टन बनाया है। और ऐसा पंजाब किंग्स ने क्यों किया है? ऐसा पंजाब किंग्स ने उसलिए किया है जिसके बारे में मैं कई बार वीडियो में पंजाब किंग्स की बात कर चुका हूं। जो ऑक्शन स्ट्रेटेजी की वीडियो हमने की थी IPL 2022 के बाद, उसमें मैंने आपको बताया था कि जॉनी बेयरस्टो को अगर आप नंबर 3 खिलाते हो, शिखर और मयंक के साथ ओपन करते हो, तो वो जॉनी बेयरस्टो के लिए पोजीशन बहुत ही खराब हो जाती है। उसके बाद आपने शाहरुख खान और जितेश शर्मा को भी खिलाना है, लिविंगस्टोन को भी खिलाना है, एक फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर भी आपको खिलाना है, चाहे आप ऋषि धवन को खिलाओ या फिर राज अंगद बाबा पर इन्वेस्टमेंट करो। तो ये सारी चीजें सटीक नहीं बैठ रही थी पंजाब किंग्स के लिए। हर बंदा आउट ऑफ पोजीशन बैटिंग कर रहा था। ओडियन स्मिथ को शुरुआत में उन्होंने खिलाया, उनको वो हो सकता है इस साल रिलीज कर दे, उसके बारे में हम एक अलग से वीडियो में बात करेंगे। तो पंजाब किंग्स ने उसके बाद MAYANK AGARWAL को मिडिल ऑर्डर में भेजा, क्योंकि उनको लगता था कि MAYANK AGARWAL स्पिन को अच्छी खेलते हैं, जो कि वो खेलते थे, लेकिन अग्रवाल का IPL 2022 में काफी अच्छा नहीं गया था। और अग्रवाल स्पिन को तब अच्छी खेलते हैं जब वो टॉप ऑर्डर में अच्छी पेस हिटिंग करके फास्ट बॉलर्स को खेल के पावर प्ले में अच्छी तरीके से सेट हो जाते हैं और फिर वो स्पिनर्स पर हमला करते हैं। आते के साथ ही स्पिन को खेलना, स्पिन को हिट करना सबके बस की बात नहीं है और MAYANK AGARWAL की टेक्निक भी उस तरीके की नहीं है, तो वो नंबर 5 नंबर 4 पर स्ट्रगल कर रहे थे। अब आप चाहते हो कि लेफ्ट और राइट कॉम्बिनेशन बना रहे। शिखर धवन की कैप्टनसी से भी थोड़े इंप्रेस वो हुए हैं जो उन्होंने भारतीय टीम के लिए इस साल कप्तानी की है, तो जॉनी बेयरस्टो के साथ शिखर धवन करेंगे। अब क्या MAYANK AGARWAL RELEASE होते हैं, ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है। और मैंने जब एक बार शुरुआत में ये खबरें निकल करके आई थी कि पंजाब किंग्स अपना कप्तान बदल सकती है, तब हमने उस पर एक वीडियो की थी। उसके बाद पंजाब किंग्स ने ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करके कहा था कि भाई MAYANK AGARWAL से रिलेटेड ये कैप्टनसी चेंज की जितनी भी खबरें आ रही हैं ये सब बकवास है। तो आपने पब्लिकेशन पर निशाना तो साध दिया, लेकिन अब वही खबर सच होकर के निकलती है, यानी कि हमेशा जो टीम मैनेजमेंट कहती है वो पूरी तरीके से सच नहीं होता। तो अब MAYANK AGARWAL का फ्यूचर क्या है? देखिए, अगर जॉनी बेयरस्टो जो कि इंजरी से जूझ रहे हैं एंकल के, उनको मल्टीपल ऑपरेशंस करवाने पड़े हैं, वो अगर पूरी तरीके से फिट होकर IPL 2023 के लिए अवेलेबल होते हैं तो मुझे लगता है कि MAYANK AGARWAL को ये टीम रिलीज कर देगी। मुझे ऐसा लगता था कि टीम शिखर धवन को रिलीज करने के बारे में भी सोच सकती है, लेकिन अब उनको कप्तान बना दिया गया है तो ऑब्वियसली वो टीम में बने ही रहेंगे। तो शिखर धवन को आप रिलीज नहीं करोगे और MAYANK AGARWAL को रिलीज करके अपना बजट फ्री करने को देखोगे। और इसका मतलब यह भी हो सकता है कि जितेश शर्मा और शाहरुख खान आपको एक साथ प्लेइंग 11 में रेगुलर फीचर होते हुए नजर आए, यानी कि अब आप अगर MAYANK AGARWAL को रिलीज करोगे तो MAYANK AGARWAL से आपका बजट काफी ज्यादा फ्री हो जाएगा। ओडियन स्मिथ को भी आप रिलीज कर सकते हो और इसके बारे में एक कंप्लीट वीडियो बनाएंगे जिसमें मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि किन प्लेयर्स को रिलीज करने से पंजाब का फायदा होगा और किन प्लेयर्स को रिटेन करने से पंजाब का फायदा होगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन की घंटी बजानी है और अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है कि Shikhar Dhawan जिनकी परफॉर्मेंस लगातार गिरती जा रही है, specially in the international circuit, उनके कप्तान बनने पर आपका क्या ओपिनियन है। और अगर MAYANK AGARWAL RELEASE होते हैं तो वो टीम जो कि एक अच्छे पेस हिटर ओपनर की तलाश में है, उनको इतना एक्सपीरियंस भारतीय खिलाड़ी अगर मिलेगा तो वो MAYANK AGARWAL पर कितने पैसे खर्च करेंगे। जो भी आपका ओपिनियन हो फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। I hope video आपको एंटरटेनिंग और इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ऐसा है then make sure to click on the subscribe button, press the bell notification, become part of the family and I will see you soon in the next video.